जय हिंद साथियों। सो, कैसे हैं भाई सभी लोग? बढ़िया है हो बहुत अच्छे बहुत स्वस्थ एकदम मस्त अपनी क्लास में। तो आइए एक बार और आप सभी का स्वागत आपकी अपनी मैथ्स वाली क्लास में। पिछली क्लास में जो सक्सेसिव परसेंटेज चेंज था मतलब उत्तरोत्तर प्रतिशत परिवर्तन इसके बेसिक कंसेप्ट पर मैं और आप मिलकर के बात कर चुके थे। हम और आप मिलकर के इस पर भी बात कर चुके थे कि अगर जनसंख्या और मशीन पर सवाल जो आता है वो कैसे आता है तो ये दो तो डन है भाई। ये जो इनकम एक्सपेंडिचर और सेविंग्स पर सवाल बनते हैं जिनमें खासकर यूज़ होता है सक्सेसिव परसेंटेज चेंज कंसेप्ट का वो वाला भी हो चुका था। तो इनमें जो ये हैं उन्हीं पर बात करनी है। तो मैं अभी के सेशन में ये जो टॉपिक है ये two D and three D पर बेस्ड जो क्वेश्चन आता है और वो ऐसे सवाल आते हैं जो परसेंटेज के होते हैं सक्सेसिव का कंसेप्ट लगता है उसको सीखने जा रहे हैं आज के सेशन में। मतलब मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि भैया उत्तरोत्तर प्रतिशत परिवर्तन पिछली क्लास में बताया था बहुत बढ़िया मेथड है टॉपिक नहीं मेथड है ये इस मेथड का यूज़ कहाँ कहाँ कर सकते हो उसको सीखते हैं ठीक है भाई। तो चलिए कॉपी पेन निकालिए शुरू कर देते हैं। आइए बिना किसी देरी के एकदम बहुत बढ़िया पढ़ेंगे आज हम लोग ठीक है। तो मैं तो भैया रेडी हूँ I hope आप सब लोग भी रेडी हो चुके होंगे। Two D and three D Hindi में बोलते हैं द्विविमीय और त्रिविमीय आकृति। वैसे तो जनरली ज्योमेट्री में देखते हैं हम लोग बट यहाँ पर बात आती है मेंसुरेशन की, ठीक है। तो मेंसुरेशन में जब आप ये चीज़ समझोगे कि आखिर किस वाली इमेज को हम लोग टू डी और किस वाली इमेज को हम लोग थ्री डी कहते हैं तो वहाँ से कंसेप्ट शुरू होता है। बट मैं ये मान के चलता हूँ कि टू डी और थ्री डी जो इमेज होती है वो आप पहले से जानते हो भैया, सबको पता होता है अक्सर, मतलब मैंने देखा है, क्योंकि भाई नॉर्मल है, कौन नहीं जानता होगा। टू डी मतलब द्विविमीय आकृति, जैसे समतल हो, फ्लैट हो, जिसमें लंबाई चौड़ाई केवल होती है, दो डायमेंशन होता है। जिस आकृति में तीन डायमेंशन हो जाए, लंबाई चौड़ाई और हाइट ऊंचाई भी, वहाँ पे थ्री डी का कंसेप्ट आता है, थ्री डी इमेज कहलाती है वो। तो इन दोनों इमेज में जब आपने मेंसुरेशन पढ़ा होगा तो आपने तीन चीज़ें फाइंड करना सीखा होगा, तीनों का फार्मूला पढ़ा होगा। एक तो सरफेस एरिया का, एरिया मतलब एरिया सरफेस एरिया या लेटरल सरफेस एरिया, सब सेम चीज़। एक पेरीमीटर सीखा होगा और एक सीखा होगा वॉल्यूम निकालना। तो जब तक आपको पेरीमीटर का, वॉल्यूम का और एरिया का या तो फार्मूला याद हो या तो इनका कंसेप्ट याद हो, जिस कंसेप्ट का यूज हम यहाँ कर पाए, तो समझ लो कि फिर तो मतलब उलाला है एकदम, बहुत बढ़िया, मतलब बहुत ज़्यादा बढ़िया, मतलब आंसर आ जाएगा, तुरंत आ जाएगा खटाक से। तो वो जो तुरंत आंसर आ जाएगा उसी चीज़ को समझने जा रहे हैं, ठीक है। तो आइए भाई, two D and three D image पर बेस्ड, मतलब मैं आपको थीम समझा चुका हूं मेरे ख्याल से कि हम क्या करने जा रहे हैं, तो अब उसी चीज़ को सच में वाकई में सही बता रहा हूं करने जा रहे हैं, ये है, ठीक है भाई। तो सबसे पहले तो अगर मैं आपको बताऊं कि फर्स्ट टू डी इमेजेस, सबसे छोटी द्विविमीय आकृति, तो फटाक से आएगा ट्रायंगल।
कई सारी भुजाओं से घिरी जो बंद आकृति होती है, कई सारी भुजाओं से घिरी जो बंद आकृति होती है, उसे हम कहते हैं बहुभुज। ठीक है? साइड्स हो, क्लोज इमेज हो तो उसको हम लोग कह देंगे पॉलीगन। अब पॉलीगन कितने टाइप का होता है तो उसमें सबसे पहला पॉलीगन आता है टू में ट्रायंगल। ठीक है? तो पहले तो आपने इस इमेज को पहचानना समझना होगा, ये कौन सी इमेज है जो मैंने बनाई। सब लोग कह देंगे सर जी लंबाई चौड़ाई अलग अलग है तो रेक्टेंगल है। लाइक भैया बहुत तेज है, बहुत तेज हो रहे हो। और अगर ऑल साइड्स इक्वल है तो फिर स्क्वायर हो जाएगा। I am like very good भाई साहब, बहुत बढ़िया। अगर इमेज ऐसी है तो फिर ट्रायंगल है, सबने पता है। और वो इमेज अगर ऐसी है तो फिर वो सर्किल है, सबको पता है। मुझे इसे थोड़ी बताना था, ये नहीं समझाना, मुझे समझाना एक बहुत ही खूबसूरत सा कंसेप्ट। तो उस कंसेप्ट पर आते हैं ना धीरे धीरे बढ़ते हुए। ओके, तो ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, जहाँ पर होगी टेंशन हम बता देंगे, तो उसको दूर कर लीजिएगा बस। ठीक है भैया। हाँ, बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा हेडेक लेके नहीं पढ़ना, समझ रहे हो। एक जना लिहिन ना है हेडेक तो अभी तक हुए हैं, बहुत ज़्यादा हेडेक लेके ना पढ़े है। बस इतना समझ लो कि मतलब जो समझ रहे हो वो एग्जाम में आता है, और नहीं आता है तो जब नहीं पूछोगे हमसे कि सर जी समझ में ना आया तो हम बता देंगे, लेकिन इसके आगे बहुत ज़्यादा सोचना विचारना नहीं कि मतलब पगलाए जब एक पीछे एकदम, समझ रहे हो। हाँ चलो, हर एक चीज़ आपके लिए पॉसिबल हो सकती है, पता है। अगर आप सिंसियर हो, किसी भी चीज़ के प्रति डेडिकेशन बना के रखते हो। कहते हैं ना कि जब आप किसी चीज़ को दिल से चाहो तो पूरी कायनात उसको तुमसे मिलाने की साजिश में लग जाती है। सुना है? वही है सीन। अब ये जो नीचे मैंने इमेज बनाई है ये है थ्री डी, ठीक है, और ऊपर वाली क्या है, ये वाली चारों टू डी है। लेकिन किसका यूज कर लें जिससे सवाल का आंसर बहुत जल्दी आ जाए, तो उसके लिए मुझे आपको ये बताना था कि जब भी कभी आप एरिया निकालते हो, क्या निकालते हो? एरिया निकालते हो। एरिया निकलता है टू डी इमेज में। तो जो थ्री डी इमेज होती हैं ये सारी, वो बनती तो है टू डी से। जैसे जिस कमरे में बैठ के पढ़ रहे हो समझ लो वो ये है, क्यूबॉइड है, घनाभ है। तो जो घनाभ होगा जिस कमरे में बैठ के पढ़ रहे हो उसमें चार दीवारें होंगी, छत होगा, फर्श होगा, है ना, फ्लोर एंड रूफ। तो वो जो फ्लोर है, वो जो रूफ है या ईच वॉल्स हैं, जितनी भी दीवारें हैं वो बनी तो है टू डी से, क्योंकि उसमें तो सिर्फ लंबाई चौड़ाई होती है।
तो जो 2D image होती है वो 3D में भी रहती है, अलग तो है ही, इसमें भी रहती है। तो जो एरिया होता है इसीलिए वो दोनों में निकलता है। इसमें निकलेगा सिर्फ एरिया, बट यहाँ पर देखोगे 3D में तो इसमें surface area, lateral surface area, total surface area, समझ रहे हो, कर्व्ड सरफेस एरिया, तो वो सारी चीजें 3D में है। फिलहाल जब भी कभी हम एरिया निकालते हैं तो हम लोग क्या करते हैं, मल्टीप्लाई किसका, जैसे मैं कहूँ कि ये एल है, ये एल है, this is B B, तो यहाँ पे लंबाई गुने चौड़ाई आता है जब आप क्षेत्रफल निकालते हो, लेंथ इनटू विड्थ हो जाता है, मतलब इस रेक्टेंगल का एरिया कितना, लंबाई गुने चौड़ाई, ठीक है, एल इंटू बी के कंसेप्ट से। अगर मैं सभी साइड को बराबर कर दूं तो आप कहेंगे सर जी तब तो ये ए स्क्वायर हुआ है कि नहीं भाई साहब। अगर मैं इसके बेस को, लंबाई को बी और यहाँ से यहाँ तक की जो हाइट है इसको एच मान लूँ, तो one upon two into base into height के कंसेप्ट से एरिया बनेगा। मैं झूठ बोल रहा हूँ क्या? नहीं बोल रहा। और अगर आप सर्कल का एरिया देखोगे तो सर्कल का एरिया होता है pi r square, where r is length of radius. और रेडियस क्या होती है, एक खास बिंदु से, सेंटर से, मतलब इसके सरकमफेरेंस तक की डिस्टेंस, जो कि इक्वल रहती है हर जगह। तो यहाँ ध्यान से देखोगे तो आपको एक बात पता चलेगी, और वो बात ये है कि जो एरिया होता है वो भाई साहब प्रोडक्ट होता है। Area is the product of two units. Units मतलब यहाँ पे है मात्रक से, कोई भी दो इकाइयों का गुणनफल होता है। कौन? एरिया। जैसे यहाँ पे लंबाई गुने चौड़ाई से आता है, इसमें ए का गुणा ही है दो बार, तो दो बार इसमें ए से करने से आ जाता है। ट्रायंगल है तो बेस और हाइट इन दोनों का मल्टीप्लाई होता है, एरिया निकलता है। सर्कल है तो आर का स्क्वायर, are का गुणा दो बार, तो एरिया बनता है। अब आपके मन में होगा सर जी यूनिट में क्या एक बट्टे दो या पाई नहीं लेंगे क्या, क्योंकि एक बट्टे दो भी काउंट कर लोगे तो तीन हो जाएगा। तो मैं कहूँगा यूनिट्स जो है वो मात्रक होता है, सेंटीमीटर, मीटर, किलोमीटर, जिसको इसमें लिखते हैं। यहाँ पे वन अपॉइंट टू और यहाँ पे पाई, ये कांस्टेंट है, नियतांक है, मतलब ये नंबर्स हैं। तो डायरेक्ट नंबर्स को यूनिट में नहीं, जो बेस हाइट है जिसको हम लोग यूनिट के रूप में ले रहे हैं उसका मतलब है यहाँ पे। तो दो यूनिट का प्रोडक्ट हो जाता है एरिया के लिए। वाइल वही चीज़ जब हम थ्री डी इमेज में देखेंगे, और थ्री डी इमेज में हम लोग देख रहे होंगे क्या चीज़ गाइस, उसमें हम लोग ढूंढ रहे होंगे वॉल्यूम। वॉल्यूम माने आयतन अगर ढूंढ रहे होंगे तो जैसे ये है घनाभ, इसमें लंबाई अलग होती है, चौड़ाई अलग होती है, ऊंचाई अलग होती है। ये क्यूबॉइड है, इसकी सभी साइड ए ए ए होती है। सेंटर से यहाँ तक की डिस्टेंस तो रेडियस are है, ये बेलन था बेलन, और इसमें इस वाली हाइट को कह देंगे एच।
इसमें भाई साहब सेंटर से यहाँ तक की हाइट एच कहलाती है, सेंटर तक की यहाँ से, ऊपर से लेकर यहाँ तक। और बाकी ये जो डिस्टेंस है ना, वो तो वही है, रेडियस are. एक गोले में सेंटर से लेकर के सरकमफेरेंस तक की डिस्टेंस are कहलाती है और गोले का आयतन, गोले का आयतन होता है भाई साहब four by three pi radius का क्यूब। इस कोन था, कोन का वॉल्यूम होता है one upon three pi r square h, मतलब one upon three of volume of cylinder. Cylinder का सिर्फ़ इतना होता है, कितना? पाई आर स्क्वायर एच. ये जो है इसका लंबाई गुने चौड़ाई गुने ऊंचाई से ए क्यूब बन जाता है और ये length into width into height. ठीक है, तो आपको यहाँ पे दो चीजें समझ में आई होंगी। पहली चीज तो ये कि जो एरिया होता है वो दो यूनिट का गुणनफल होता है, वैसे ही आयतन जो है तीन यूनिट का, लंबाई गुने चौड़ाई गुने ऊंचाई, लंबाई गुने चौड़ाई गुने ऊंचाई, तीन यूनिट का प्रोडक्ट होता है कौन? घनाभ, मतलब वॉल्यूम। तो अब इसका ये फार्मूलाज याद है तब तो इनसे परसेंटेज चेंज डायरेक्ट निकाल लोगे, लेकिन मुझे वो थोड़ी समझाना है, मुझे तो समझाना है इससे देखो और लगा ले जाओ। तो सवाल का आंसर अगर देख करके बताना चाहते हो तो कैसे करोगे, उस चीज पर आते हैं। ठीक है भाई, रेडी? चलो, तो अगर सवाल का आंसर आप देख के बताना चाहते हो तो मैं कहूंगा कि आपको दो बातें याद रखनी है। ये सब दिख तो नहीं रहा है, एक बार मुझे बता दो, ठीक है। वैसे इसकी पीडीएफ मिल जाएगी तो वहां पे दिखेगा ही, श्योर। तो चलिए ठीक है, कोई इश्यू नहीं, टेंशन नहीं लेना, नहीं दिखेगा तो दिखाया जाएगा भाई साहब उसी हिसाब से, ठीक है। आइए, तो मुझे आपको दो चीज़ें बतानी थी। पहली चीज़ तो पहली चीज़ तो ये कि जो क्षेत्रफल होता है वो दो इकाइयों का गुणनफल होता है, प्रोडक्ट होता है दो इकाइयों का। इसीलिए इसीलिए क्षेत्रफल में, इसीलिए जब भी कभी क्षेत्रफल में प्रतिशत परिवर्तन निकालना होता है, प्रतिशत परिवर्तन निकालना होता है या ज्ञात करना होता है, तो जो दिया गया होता है परसेंटेज, दिया गया जो भी परसेंटेज होगा, ठीक है, उस परसेंटेज को सौ में बढ़ाकर या घटाकर। अब ये कैसे होगा? ये होगा अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन. जैसा सवाल में बोलेगा, वृद्धि लिखा तो बढ़ाना है, कमी लिखा तो घटाना है। सौ में बढ़ाकर या घटाकर आपस में आपस में दो बार मल्टीप्लाई करते हैं। ये है आपका कंसेप्ट और इसी पर सारा सवाल लग जाएगा। कितनी बार गुणा करते हैं? दो बार मल्टीप्लाई करते हैं। क्या बात समझ में आई इससे? ये very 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 important बात है भाई साहब हमारे एंड से आप सभी के लिए, क्योंकि इसी पर हम लोग को सवाल लगाना है। जब अभी कभी एरिया में चेंजेस निकालना होगा तो एरिया चूंकि दो यूनिट्स का प्रोडक्ट होता है, दैट्स वाई जो भी परसेंटेज दिया होगा सवाल में उस परसेंटेज को सौ में या तो बढ़ाइएगा अगर वृद्धि बढ़ाना है तो, कमी लाना है तो सौ से घटा दीजिएगा, ठीक है। तो सौ में बढ़ा करके या सौ में घटा करके आपस में हम लोग उसमें मल्टीप्लाई करते हैं टोटल दो बार। क्लियर है? ठीक है, चलिए दो मिनट, दो मिनट दीजिएगा मुझे, बस दो मिनट। ओके ठीक है, तो एक तो ये हो गया। और इसी प्रकार सिमिलरली आयतन के लिए जब वॉल्यूम में पूछेगा तो आयतन कितने यूनिट का होता है? तीन यूनिट का। दैट्स वाई आयतन के लिए तीन बार गुणा करते हैं। बस ये बन गया आपका जुगाड़, तीन बार मल्टीप्लाई करते हैं। बट आप सोच रहे होंगे सर जी वो मल्टीप्लाई हम लोग करेंगे कैसे? क्यों भाई, गर्मी बहुत लग रही है ब्रो, एकदम मतलब पसीने से तरबतर हो रहा हूँ, देख रहे हो गाइस। ज़्यादा परेशान आपको भी नहीं होना है, हेडेक लेके नहीं पढ़ना ब्रो, समझ रहे हो, एकदम चिल करो गाइस। तो बताइए अभी कोई दिक्कत गाइस? यस नहीं है तो मैं आपको बताऊं कि अब सवाल कैसे लगाने हैं आपको। ओके बस मुझे एक मिनट दीजिएगा दोस्त, सिर्फ एक मिनट।
ओके, तो अब देखो एरिया के लिए दो बार और आयतन के लिए तीन बार ही मल्टीप्लाई होता है। और होता कैसे है जरा इसको समझिए। पिछली क्लास में मैंने आपसे बताया था कि आ, अपने आप में हर एक वैल्यू कितनी होती है, सौ परसेंट मानते मानते हैं अपने आप में हमेशा सौ परसेंट। एग्जाम्पल के लिए अगर मैं आपसे बताऊं कि मुझे यहाँ देख के ये बताओ कि अगर ये एक रेक्टेंगल है और मैं आपसे ये कहता हूँ कि इस रेक्टेंगल की जो लेंथ है ना, इसको अगर मैं 40 परसेंट बढ़ा देता हूँ और इसकी ये जो चौड़ाई है इसको 20 परसेंट घटा देता हूँ, ये जो एरो नीचे की तरफ गया मतलब घटा है, ये बढ़ा है, तो इसका जो एरिया होगा वो कितने परसेंट घटेगा या बढ़ेगा, ऐसे सवाल आते हैं। What percent, what percentage change in its area, ठीक है। If the length and width of a rectangle is increased by 40% and decreased by 20% respectively, then find percentage change in its area. अगर क्षेत्रफल में परसेंटेज चेंज पूछा जाता है गाइस, सिर्फ एक तरीका नहीं है, बहुत तरीका है, तो बहुतों पर आते हैं। फिलहाल तो बताता हूं कि पहले इसको समझिए भाई। इसको समझने के लिए सिंपल सा एक कार्य करना है आपको कि मान लेना है एरिया इसका कितना था, सौ था, कोई कंफ्यूजन नहीं। अरे इसके पहले वाली वीडियो में भी यही कर रहे थे, सौ था। अब बताओ मुझे अगर क्षेत्रफल में चेंज पूछा है तो कितनी बार गुणा करोगे आप, सिर्फ इस पर ध्यान दो, कितनी बार मल्टीप्लाई करोगे। अगर आपसे क्षेत्रफल में चेंज पूछा है तो फटाक से कहिएगा सर जी एरिया में जब भी पूछेगा तो हमें मल्टीप्लाई करना है दो बार। जब भी कभी आयतन में चेंज पूछेगा तो हमें तीन बार गुणा करना है, जब बात समझनी है। Are you ready? Then listen. तो जब इसके लेंथ को 40 परसेंट बढ़ाया, 100 माना, तो 40 बढ़कर के कितना हो जाएगा, 140 परसेंट हो जाएगा ना। और अगर मैं इसकी चौड़ाई को 20 परसेंट घटा देता हूं तो ये कितना बचेगा, 80 परसेंट बचेगा। बस यही समझाना था कि ये खिंचाक ये खिंचाक, इसके दोनों जीरो खिंचाक खिंचाक, और चौदह अट्ठे ब्रो कितना होता है, आप कहोगे सर जी 120, तो 120 आंसर नहीं है। अरे चौदह अट्ठे एक सौ बारह, चौदह अट्ठे एक सौ बारह, तो एक सौ बारह आंसर नहीं है। आंसर क्या होगा पहले वो समझो। 100 परसेंट एरिया इसका था और एरिया हो गया है 112 परसेंट, बढ़ा कितना है तो ये इस बात पर गौर करिएगा, ये बढ़ा है 100 से कितना ज्यादा, 12 ज्यादा, तो इसका मतलब है कि जो एरिया हुआ वो 12 प्रतिशत वृद्धि के साथ में आया, एरिया बढ़ गया है 12 परसेंट। बताइए कोई डाउट?
बताओ भाई, अभी कोई डाउट किसी को? तो जब आपको इतनी सारी बातें समझ में आ गई हैं तो आइए लेकर के चलता हूं आपके लिए खूबसूरत सवाल पर, जिसमें सक्सेसिव परसेंटेज चेंज का ही यूज होगा। ठीक है, अब कैसे सक्सेसिव परसेंटेज चेंज का यूज करते हैं आइए बताता हूं, और एक सवाल पर तीनों मेथड दिखाता हूं, फिर बताता हूं किस पर, किस जगह पर कौन सा लगाएंगे। आइए लगाते हैं। <laughs> ओके गाइस, सो लिसन। एक आयत की लंबाई तथा चौड़ाई में, एक आयत की लंबाई तथा चौड़ाई में क्रमशः थर्टी परसेंट वृद्धि और फोर्टी परसेंट कमी की जाती है। तीस परसेंट बढ़ाते हैं और चालीस परसेंट इसको घटाते हैं, की जाती है। तो इसके क्षेत्रफल में प्रतिशत परिवर्तन बताइए, ऐसे सवाल बनेंगे आपसे। क्षेत्रफल में प्रतिशत परिवर्तन बताइए, क्या बताइए? एरिया में परसेंटेज चेंज। जी हाँ, जी हाँ, बताइए। जी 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 हाँ, बताओ भाई। चलो वेरी गुड। तो अब इसके तीन मेथड हैं, तीनों को एक एक करके समझते हैं। देखिए पहला मेथड क्या है आपका? पहला मेथड तो यही था कि आप इसको हंड्रेड मान लीजिए, अपने आप सौ मानोगे। जब आप थर्टी परसेंट इंक्रीज कर रहे हो तो वन थर्टी परसेंट होगा ना, और जब आप फोर्टी परसेंट डिक्रीज कर रहे हो तो फिर सिक्सटी परसेंट बचेगा। ठीक है, एक मिनट गाइस, फोन आ रहा है मेरे पास, एक मिनट। हाँ सर, तो hello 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 so guys I hope आपको इतनी बातें समझ में आ गई हैं। अभी क्या करना, केवल काटना पीटना मचाना है और फिर आंसर आपके पास में आ जाना है। तो आइए वो भी कर देते हैं। तो भाई सब ये दो जीरो से दो जीरो तो काट डालूंगा मैं यहाँ वाले से इसको। थर्टीन सिक्स जा कितना होता है गाइस, सेवेंटी एट, वेरी गुड। अब सेवेंटी एट परसेंट तो इसका एरिया हो जाएगा, ये मतलब हुआ। यस सर। और सेवेंटी एट परसेंट होने का मतलब है कि इसका जो आंसर आएगा ना गाइस, आंसर आएगा वो आंसर हो जाएगा ट्वेंटी टू परसेंट। और ये क्या दिखाएगा, ये दिखाएगा कि कमी हो रही। क्यों? क्योंकि जो मेरे पास में रिजल्ट आया है सेवेंटी एट परसेंट, ये हंड्रेड से बाईस परसेंट कम है, तो बाईस परसेंट डायरेक्ट आंसर, क्योंकि हंड्रेड हमने एरिया माना था। अब इसके पहले वाले सवाल पे जो यहां पर था ये बारह, एक सौ बारह आया था, सौ से कितना ज्यादा था बारह, तो बारह परसेंट वृद्धि था। बस यही काम करना होगा इस वाले बेसिक मेथड पर, इसी को हम लोग सीख रहे थे पिछली वाली क्लास में सक्सेसिव परसेंटेज चेंज में, कि जब भी कभी सक्सेसिव ऐसा चेंज लाएगा तो हम सौ में चेंज लेकर के आकर के देख सकते हैं उसके साथ। ठीक है, चल गया सर।
हेलो, चलिए भाई, तो वेटिंग पीरियड is over. तो हम लोग आते हैं इस सवाल के, मेरी आवाज़ बहुत बढ़िया आ रही है। तो एक तो ये वाला मेथड था और आपका जो सेकंड मतलब कि दूसरा मेथड था, सेकंड वाला वो ये है। सेकंड मेथड था <clears throat> जिसको हम लोग कहते हैं फ्रैक्शन मेथड। क्या कहते हैं? फ्रिक्शन नहीं गाइस, फ्रैक्शन। क्या कहते हैं? भिन्न वाला। सबसे पहले दिए गए परसेंटेज को फ्रैक्शन में आप बदलोगे, ऐसे बदलोगे कि जैसे ये थर्टी परसेंट है तो थर्टी परसेंट का मतलब था तीन बटे दस, सबको पता है।
और जो 40 परसेंट था 40 परसेंट, उसका मतलब था दो बटे पाँच। अरे चालीस बटे सौ, काट पीट मचा के दो बटे पाँच। अब इसी बात पर फोकस करना था, सवाल लगाते समय देख लीजिएगा किसके बारे में चेंजेस पूछा, जैसे यहाँ पे पूछा था क्षेत्रफल में चेंज बताओ। तो क्षेत्रफल में जब भी चेंज पूछेगा एरिया में, हमें याद है दो बार मल्टीप्लाई करना है, दो बार करा था। ऐसे यहाँ पर भी दो बार होगा, एक बार तीस परसेंट के साथ में, एक बार चालीस परसेंट के साथ वाला। तो थर्टी परसेंट वृद्धि हो रही थी, इसका मतलब है दस में तीन बढ़ेगा, पहले कोई संख्या दस थी तो अगर तीन बढ़ा देंगे तो तेरह हो जाएगी। और फोर्टी परसेंट कमी कर रहे थे, इसका मतलब कोई भी नंबर इनिशियल अगर फाइव था, पाँच था तो उसमें दो कम हो जाएगा, कितना बचेगा? तीन। अब ये देखो ना, मल्टीप्लाई तो ही करना था, मल्टीप्लाई दस पचे पचास, ऐसे ही तो होगा मल्टीप्लाई, और ये तेरह तिया उनतालीस, मतलब ये कि कोई भी संख्या, कोई भी चीज, एरिया हो, वॉल्यूम हो, कुछ भी हो, अगर वो पहले पचास थी तो अब वो उनतालीस हो जा रही, मतलब घट रही। तो जो घट रही है वो कितना घट रही है, इस सवाल को लगाना है। तो सवाल लगाने के लिए क्या करेंगे, पचास से उनतालीस हो जाने का मतलब है ग्यारह घट गया। ग्यारह घटा है, किससे घटा है, पचास से माइनस हुआ है। मल्टीप्लाई सौ का करेंगे तो परसेंटेज बन जाता है, पचास का डबल, और इसका मतलब बाईस परसेंट। कैसे? क्योंकि पचास का डबल और ग्यारह दूना बाईस, कुछ जन का ये होना समझ में आई, तो पचास दूनी सौ और ग्यारह दूना बाईस परसेंट। तो ये बात, ये बात, ये बात तब लगाते हैं जब कभी यहाँ वाला परसेंटेज फ्रैक्शन में होगा, अदरवाइज आप ध्यान से समझिए ये टाइम लेगा मेथड, ये जल्दी आंसर दे देगा। सो, अभी मेरे को सिर्फ इतनी बात बताओ, ये समझ में आया? नहीं आया हो तो फिर से बताऊं, एक बार और देख लो ताकि पूरी तरीके से ये चीज़ जहन में आपके बैठ जाए और इससे जो आंसर हम लोग निकाल सकते हैं वो निकालना आपकी समझ में भी मतलब आ जाए। तो जब भी कभी फ्रैक्शन पर बेस्ड क्वेश्चन, मतलब इस पे मेंसुरेशन में इस वाली चीज़ पर बेस्ड क्वेश्चन बनेगा, तो जैसे थर्टी परसेंट जो भी परसेंटेज गिवन हो अगर वो फ्रैक्शन में होगा तो आप इस मेथड का यूज करिएगा। तीस परसेंट का फ्रैक्शन वैल्यू तीन बटे दस, चालीस परसेंट को बदल लेंगे दो बटे पाँच। नीचे वाली संख्या इनिशियल दिखाती है कितनी थी, कोई संख्या दस थी अगर वो तीन बढ़ेगी तो दस का तेरह हो जाएगा। कोई नंबर अगर पाँच था दो घटेगा तो पाँच का तीन बचेगा। इधर दस पचे पचास, इधर तेरह तिया उनतालीस, पचास से उनतालीस हुआ ना, पचास से उनतालीस हुआ, कितना घट गया ग्यारह, ग्यारह घटा है पचास से पचास नीचे। और ये काम जो मैं कर रहा था यहाँ वाला, वो वही काम है जो पहली क्लास में सीखा था कि परसेंटेज बनाते कैसे हैं, ठीक है, ओके। तो अब वंस अगेन आइए तीसरे वाले मेथड पर। तीसरा वाला मेथड क्या कहता है, तीसरा मेथड है हमारा मेथड नहीं मतलब मेथड, तो मुराही मुराही में मैं बोल देता हूँ। Third method is Zandu balm. क्या है भाई साहब? Zandu balm. What is Zandu balm? Zandu balm is plus minus x plus minus y plus minus x into y और अपॉन में वन हंड्रेड। आप कहोगे ये क्या है? तो ये है जब भी कभी किसी भी चीज में दो बार परसेंटेज चेंज आ रहा हो और अगर आपने इस मेथड का यूज कर लिया, इस फार्मूले का छोटा सा फार्मूला है, तो डायरेक्ट परसेंटेज चेंज निकाल सकते हो बिना दो बार ये ये किए। सीरियसली, अगर वृद्धि हो रही है तो प्लस साइन रखना है, कमी हो रही है तो माइनस साइन रखना है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल ये सवाल मेरे को मिला, एक रेक्टेंगल है, लंबाई चौड़ाई में इतने इतने परसेंट की वृद्धि कमी करी जाती है, एरिया में परसेंटेज चेंज लगाइए। तो जब वृद्धि की बात होगी तो इसका मतलब प्लस है, कमी हो रही होगी तो इसका मतलब है माइनस। लगा डालिए फटाक से। तेईस परसेंट वृद्धि मतलब प्लस में तीस, चालीस परसेंट कमी मतलब माइनस में चालीस। अब यहां बताओ, जब प्लस तीस का गुणा मैं चालीस में करूंगा, वो भी माइनस चालीस में, तो प्लस माइनस का गुणा साइन किसका आएगा? माइनस का। अरे जहां x है वहां प्लस तीस रखिएगा, जहां y है माइनस चालीस, तो वो माइनस ही तो आएगा, ठीक है। डिनोमिनेटर में वन हंड्रेड, तो खिंचा खिंचा खिंचा, खत्म भाई साहब। प्लस तीस माइनस चालीस मीन्स माइनस में टेन, और ये जो माइनस है फोर थ्री जा twelve, once again minus minus क्या होता है? ऐड होता है, बट साइन किसका आएगा? माइनस का, और माइनस आया बाईस। माइनस दिखा रहा, माइनस दिखाने का मतलब क्या है कि कमी हो रही है, ठीक है, कमी हो रही है। यहां पे आंसर अगर मेरा आता प्लस में तो इसका मतलब होता वृद्धि हो रही है, ठीक है। तो कमी माइनस में आने का मतलब क्या है? कमी होगी। बाईस परसेंट, ट्वेंटी टू परसेंट की क्या हो जाएगी? कमी। तो अब जब आपको मैंने ये इतनी सारी बातें बताई हैं, तीन मेथड्स बताए हैं इस सवाल को लगाने का, तो आपकी समझ में आया कि नहीं आया? तीसरे वाले पर आप ये समझते हैं कि कब किसका यूज करना है, ठीक है। तो भाई साहब पहले मेथड का यूज तब करना है जब ये दस का या पाँच का मल्टीपल हो, डायरेक्ट इस पे लगाओ, बहुत तेज आंसर लगेगा, वो जीरो जीरो काट डालेगा, डायरेक्ट ओरली बता सकते हो। जैसे तीस परसेंट मैं बढ़ा रहा हूँ, चालीस परसेंट घटा रहा हूँ, जिसको ये समझ में आ गया वो क्या करेगा, तीस परसेंट बढ़ाएगा, वन थर्टी करेगा, जीरो हटा के तेरह बचेगा, एक सौ तीस हो जाएगा, जीरो हट के तेरह बचा। चालीस परसेंट घटाऊंगा, साठ बचेगा, साठ का जीरो हटा करके छह बचा, तो थर्टीन सिक्स जा कितना सेवेंटी एट, और आंसर आपके पास में बाईस परसेंट कमी। वही चीज अगर यहां पर आप देखोगे, कहां पर, यहां पर, यहां पर भी कर सकते थे ओरली, तीस और चालीस डिफरेंस लिया, दस का आया, बाकी किसके साथ माइनस माइनस का साइन था। एक बार और करके देखते हैं, ऐसे कुछ और बेहतरीन सवाल लेते हैं, ठीक है। आइए, कुछ कंफ्यूजन जो क्रिएट करे वैसे सवाल लेते हैं। एक वर्ग की प्रत्येक भुजा को 10 परसेंट बढ़ाने से इसका क्षेत्रफल कितने परसेंट बढ़ेगा बताइए भाई। इसका क्षेत्रफल कितने परसेंट बढ़ेगा? सिंपल सा सवाल। This is very simple, very very simple. पता है, जल्दी बता दो भाई। चलिए, तो दो सवाल हुआ, एक में मैं बढ़ा रहा था, एक में मैंने कमी लाई है। तो जब आप टेन परसेंट बढ़ा रहे हो एक स्क्वायर के ईच साइड को, और पूछा गया चेंज जो है वो एरिया में है, किसमें है? क्षेत्रफल में। यहाँ पर भी किसमें है? क्षेत्रफल में। तो जैसे ही ऐसा सवाल तुम्हें मिलेगा कभी भी इन द फ्यूचर आपके एग्जाम में, सबसे पहला काम ही यही करना है कि एरिया के लिए ऐसे एरो बनाओ खिटाक से किनारे, और ये चीज अपने आप में अंडरस्टूड रखिएगा कि हमें दो बार मल्टीप्लाई करना है। क्यों करना है? क्योंकि एरिया में चेंज पूछ रहा है। क्यों करना है भाई? क्योंकि किसमें चेंज पूछ रहा है? क्षेत्रफल में पूछ रहा है। अब एरिया में चेंज पूछेगा तो जैसे कि ये स्क्वायर है, ईच साइड को टेन परसेंट बढ़ाया, इतना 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 करा, मैंने माना सौ था, अब वन हंड्रेड अगर था, ईच साइड को दस परसेंट बढ़ाएंगे तो ये कितना हो जाएगा? एक सौ दस। कितनी बार करना था? दो बार, तो वंस अगेन एक सौ दस। और अब अगर मैं इसको काट डालूंगा जीरो से जीरो से जीरो से, सारे जीरो खत्म, ग्यारह गुने ग्यारह कितना होता है? वन ट्वेंटी वन। और अब बताओ वन ट्वेंटी वन से आंसर कहाँ से निकालोगे? तो आप कहोगे सर जी इसके हिसाब से तो आंसर आएगा इक्कीस परसेंट इंक्रीजमेंट हो गई है, वृद्धि हो गई है इक्कीस परसेंट। बात समझ में आ रही है? बात समझ में आ रही है? बहुत बढ़िया। एक सर्कल की रेडियस को टेन परसेंट घटाने से एरिया कितने परसेंट घटेगा? अगर ये सवाल है तो फिर से आप देखिए क्या करोगे, आप ये करोगे कि एरिया के लिए देखते हैं ना, एरिया के लिए देखते हैं। सबसे पहले आप मान लोगे कि वो चीज़ सौ थी, कितनी थी? सबसे पहले आप मान लो कि वो चीज़ कितनी थी, सौ। वन हंड्रेड था, दो बार मल्टीप्लाई करना है, लेकिन इस बार दस परसेंट घटाया, दस परसेंट घटाया तो कितना बचा? नाइन्टी परसेंट बचा। और फिर से चूंकि दो बार करना था तो वंस अगेन एक ही परसेंटेज है, उसी का दो बार कर लो। क्यों उसी का करोगे? क्योंकि अगर स्क्वायर है, वर्ग है, तो सभी भुजा ए ए ए रहता है, ए का स्क्वायर होता है, तो इसीलिए उसी का स्क्वायर। वृत्त है तो जब आप एरिया निकालते हो पाई आर स्क्वायर करते हैं, आर का स्क्वायर करते हैं रेडियस का, तो इसलिए हिस्सा है। ठीक है भैया, तो ये तो मैंने खत्म ही कर दिया, मैंने ये भी खत्म कर दिया, अब कर दिया नाइन नाइन जा एटी वन। और अब आप मुझे बताओ जो एटी वन है, ये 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 एटी वन, एटी वन जैसे यहाँ वन ट्वेंटी वन आया था, सौ से कितना ज्यादा है, जितना ज्यादा उतनी वृद्धि हो गई, कम आ रहा है तो इसका मतलब क्या है, कमी हो जाएगी। ठीक है, एक मिनट, कम होगा तो कमी और वृद्धि होगा तो इंक्रीजमेंट। सर तो आज है नहीं, एक लोग आ गए थे। हेलो, ओके, तो 121 मतलब 21% की इंक्रीजमेंट, और ये कम है चूंकि, तो कमी कितनी है भाई, 100 से कितना कम है, बस उतने की कमी। तो आंसर लेकर के आएंगे 81 100 से कितना कम है गाइस, 19 कम है, सो 19% की क्या हो जाएगी, कमी हो जाएगी। तो ये हो गया आंसर इसका, और this is first answer. So मतलब।
जो कुछ भी है मतलब यही है, ठीक है भाई। तो अब भाई लोगों से मैं जानना चाहूंगा, भाई लोग ये बात समझ में आ गई भाई लोग, तो आइए एक बेहतरीन सा आंसर करके दिखाइए हमको, ठीक है। बहुत खूबसूरत सवाल है, टू डी के सवाल दिखाए, थ्री डी पर आ जाओ भाई। थ्री डी में अगर मैं आपसे ये बोलता हूं कि एक क्यूब है, क्या है, क्यूब है, और उस क्यूब की ट्वेंटी परसेंट अगर मैं इंक्रीजमेंट लाता हूं तो बताना है आपको कि इसके पृष्ठीय क्षेत्रफल में गाइस, इसके सरफेस एरिया में कितने परसेंट की वृद्धि होगी। इसके सरफेस एरिया में कितने परसेंट की वृद्धि होगी। बहुत आसान है फिर तो आपके लिए, मतलब आप तो इसको देख के ही उड़ा दोगे भाई साहब। तुरंत क्या करोगे आप कि मान लोगे ना वन हंड्रेड था और अगर ये सौ था, ट्वेंटी परसेंट को मैं इंक्रीज करा रहा हूं तो वन ट्वेंटी होगा, तो यस वंस अगेन वन ट्वेंटी होगा क्योंकि बार बार बढ़ रहा, क्योंकि थ्री डी है तो तीन बार होगा। अब अगर ये सोच करके कि थ्री डी है तो तीन बार होगा और आपने तीन बार मल्टीप्लाई कर दिया तो गलत, ये थोड़ी कहा था हमने। अरे फिर से देखो भाई साहब, गलत ना करो। मैंने आपसे कहा टू डी थ्री डी में समझाते वक्त कि ये जो इमेज है इसमें तो एरिया होता है ही, एरिया तो इसमें भी होता है। जब समझा रहे थे मैंने बोला था कि एरिया दोनों में होता है, बशर्ते इसमें lateral surface area, curved surface area, total surface area होता है, इसमें सिर्फ एरिया होता है। तो जब आप बात करोगे एरिया की तो एरिया के लिए दुइये बार मल्टीप्लाई करना है। भाई ये तो हमने लिख भी दिया था, मैंने बता भी दिया था कि एरिया कभी पूछ ले, चाहे जैसा एरिया पूछ लेगा, दो बार मल्टीप्लाई करना है, बशर्ते आयतन ना पूछे। अगर वॉल्यूम पूछ रहा है that time three times multiply करोगे आप। और यहां पर वॉल्यूम नहीं पूछा जा रहा था, सिर्फ पूछा जा रहा था क्या, एरिया। इजी। तो बस खाटो फीटो काटो घोलो लगा लो ट्वेल्व ट्वेल्व, जो ट्वेल्व बचेगा वन फोर्टी फोर, और वन फोर्टी फोर क्या दिखा रहा होगा कि जो इसका सरफेस एरिया है किसका, क्यूब का, वो कितना बढ़ गया होगा, वो बढ़कर के वन फोर्टी फोर परसेंट हो गया। मींस फोर्टी फोर परसेंट की क्या हुई है, इंक्रीजमेंट हुई है। अभी आपको कोई डाउट है तो बता दीजिए।
बोलो भाई, क्या कोई कष्ट है इस सवाल में? तो जब मैं पूछूँगा क्या कोई कष्ट है आपको इस सवाल में तो आप कहेंगे नहीं सर जी बिल्कुल नहीं है, तो मैं कहूँगा बस टू डी पर बेस्ड थ्री डी की शुरुआत और करते हैं। इस पे बहुत जबरदस्त जबरदस्त क्वेश्चन बनते हैं, मतलब ऐसे सवाल बनते हैं जो आप गलत कर लो, ठीक है। तो आते हैं उस गलत वाले सवाल पर अगली वाली वीडियो में। आज के लिए इतना ही। आई होप आप लोगों ने जो भी समझा, पढ़ा, सीखा, जाना सब समझ में आया होगा। इस उम्मीद के साथ आज यहीं विराम लेते हैं। मिलता हूं मैं आपके साथ में अगली क्लास में कल ठीक अपने इसी टाइम पे। आप लोग प्लीज़ स्वस्थ रहें, मस्त रहें, अपनी पढ़ाई में बहुत अच्छी तरीके से व्यस्त रहें। और अगली क्लास तक के लिए thanks to all of you, love you to all of you, जय हिंद।